हांची प्यारे बद्यार्थियों आज जसी गल करन जा रहे हैं मनुखी स्वाधिक प्रविर्ति दी के जो साठे कोड हुंदा है असी उस तो कदे भी संतोस्ट नहीं हुंदे हमेशा आसी दूज्या नाड़ा पदा कंपैरेजन कर देयां जग कहो पंजाबी देवेचे अपके न सानु दूज्या नी थाली देवेचे लड़ू अजला बड़ा लगदा है ठीक है आसी हमेशा सोच देयां कि वो साथो जादा खुश नहीं हुंदा है उन्हानु कोई प्र आप्यक्त कर दी कहाणी लेके में हाजरां ताटेलें तो कहाणी की करिया डॉंट कंपेर योसल्फ तू अदर्स इस पावनु व्यक्त कर दियां वेल्खम दिया स्टूदेंस एं टूड़ेज वीडियो क्लास एक कहाणी यांदा पीकॉक एंड़ दा क्रो मोर ते कांदी कहा कहाणिया जिदे विच्छ कांगी आवदा कंपेरिजन कर दा कि दे नल मोर ते नाल कहाणी कित्थों लेके यां छेमी क्लास दी इंग्लिश कंपैनियोन भुक का वेटा उदे विच्छ लेगिया लेसन नंबर छे दे अंडर दर्जा है तो अज आपा करांगे दी ट्रांसले लिडिंग होंदिया अक्टिविटी नंबर वान जिदे असी नमे वर्ड संद ते ने जड़े ओधा मीनिंग जननना उन्हाँ प्रनांसियेशन चेक करनी याँ स्पैलिंग्स देखनेया उन्हाँ याद करनेया ते उन्हुं वक्याबलरी वड़ी जड़ी कॉपी आओ ते न आदी नाले नानु कलियर भी कर देया ठीक है तो फॉस्ट वर्ड फीडर्स फीडर्स की हुंदिने खंब नूट कर लिया सेकेंड रफ्लेक्शन रफ्लेक्शन हुंदिया चलक जा प्रतिवेंब वो चाहे तुसी पानी चे देखो अपना आप चाहे तुसी शीशे चे देख रही हा उन्हों सेकेंड na reflection थर्ड वनन एं, accepted की उता सिविकार किता, क्सफेट्वाटन सिविकार करना फीडि लागी सिविकार किता, नेक्स्ट वरड भाल आ गया purgyging फ्लहर्चिंग मेंस आराम कर देख्र सफेस्टगा वर्ड वायोसे इता जन्ता किसे उच्ची था आते जा दराख दीक से टानी पे वैठना आराम करना उस पर पसना यूस किता जन्ता तो नेक्स्ट वर्ड एग्नोरींग इगनोर हुं दा नजर अंदाज करना ना इकनोरींग भी नजर अंदाज कर रहा है कोई रिलाइजड ओ सो सोली फिर्ड नेक्स्ट वर्ड है एग्नोरींग इगनोर हुं दा त्से नो आन देखा करना डगे अपकेन आपडिगल्टे अंदाज करना ed लगी है क्योंकि है no second form next one आग है collected collected means collect हुंदा कठा करना पठे कीते humiliated humiliate हुंदा बेश्ती बेश्ती करना जा बेश्ती कीती कह सकते हूँ apologize means mafi mangi okay हो गया यह नू वीडियो नू इतो stop करके तो CNN लेख सकते हूँ सारे नू बेटा next हुण आपाँ शुरू कर दियां reading let's read the story okay once there lived a crow who did not like his black feathers इक वार दिगल्या जा इक वार इक काँ सी इक काँ रहन्दा सी जीदे की सिगे काले खंब सीओ पर अपदी काले खंबानू पसंद नी सिकता did not like लिख्या ना पसंद नी सिकरता हुदी काले खंबान। कौन देता जाद के काले खंब हुद्धी है ना he wanted to be like a peacock because the colorful feathers of the peacock look very beautiful केंदे जडे उनू की पसंद सी उनू जडा मोर सी peacock की हंदा मोर दे जडे खंब ज्यादा पसंद सी क्योंके वो colorful सी हो ची बहुत सारे रांग सी वो बाले सूने लग दे सी उनू यू लोक सू डल अन्ड प्लेइन वो आफ दे आपनू कह रहे है के ना तू किन्ना पद्धा जाते साथ द्धा जा लगदा लोक हो ब्यूडिफुल दा पीकोक्स आर देख ना मोर किन्ने सूने ने पीकोक्स हो गया बहुत दे आई विश आई वारा पीकोक काश मै मोर हुंदा थीक जुत्तिय अपने गल करनी या मिमे ए हुंदा जा मेरे कुडो हुंदा आई विश नारत तूस यू ना उस न्टेंस बोल सा दें he would say to other crows one day searching on his tree first activity किसे उच्ची था ते बैठके राम करना खास करके अनिम बर्सले यूस किता जांदा बिद्राख दी तानी ते बैठके राम करना ते लाईया दी पिक्चर क्रो दी तानी ते बैठा राम कर रहे है searching on his tree the crows are many peacock feathers on the ground एक देनो बैठा तानी देउत्ते द्राख दी ते अराम कर रहे है सी ते उन्हें थल्ले ग्राउंड देउत्ते तर्ती देउत्ते डिग्गी होए मोर्दे बहु सरे खांब दीखे the feathers look very beautiful ते खांब सी बहुत सुने लग रहे सी seeing those peacock feathers he got an idea उन्हें उन्हें मोर्दे खंबा नू देख दे हुए seeing ना देख दे हुए दे दमाग दे विच्चे का बिचार आगया idea आगया he collected all the feathers and stuck them into his wings and the tail उन्हें की किता सारे ग्रे खंब सी उन्हें नू कठे किता ते फिर उन्हें की कर लिया stuck कर लिया आप दे दे चिपका लिया किते चिपका लिया उन्हें bings आप दे खंपा दे tail अपनी पूँच दे he also put a few on his head to look like a peacock उन्हें का दा कुज खंब आप दे शर्ते भी लाले तांके उन्हें मोर बर्गा दिखे विलकुल he flew to the river to see his reflection और उन्हें ऊडदा किते गया अरे बनुण गोह न थे नधी नधी थे गया की देखन Аप दा प्रतिविम्भा देखन अब देच्छा लुक देखन मी में किद्दां मोँ थे थोड़े मोणी तियार हो के में शिशे च कि देखन भानी उन्हों न कोले ता शिशा है नी फिर उन नदी ते गया दिखने न बाव नाओ आई लुक एस बीटिफुल आस फीकाप he said happily उन्हें खुशी खुशी कहा हाँ हुन दिखो मैं कि इनना सोना लगदा बिलकुल मोरा बरगा he felt so proud that he stirred ignoring his friends he told them look at my beautiful feathers वो कहांदा देखो मेरे सोने खांब देखो I don't belong to you anymore मैं हुन थोड़े नाल मेरा कोई सुबंध नी so stay away from me यसलाई मैं तो दूर रहो आप देख साथिया नुक एर या पिक्चर चे तुसी देख रहो ना ताणिया ते बठे ने वो कहांदा तुसी मेर्तो ता परही रहो अग गया गया Now I am also as beautiful as peacock हुन में उनना ही सोना जिनना के मूर He said to himself हुन अपने आपनु कहा He thought that now he should live among the peacocks हुन सोच च्या हुने हुन मेंनू में ता मूर बन गया हुन मेंनू मूरा दे नाली जाके रहना चाहिदा अमांग हुं दे बिचकार भी में दा मोरां दे बिचकार ही रहना चाहिदा So, he went to join the pride of peacocks So, होनो चलेया गया Bent go the word, bent second form होगी वो चलेया गया किथे चलेया गया Pride of peacocks means Peacocks दे अपा कहने गुरॉप नू चोंडर नूजी में अपा बजा बिच कहने Pride of peacocks कहने ठीका But peacock laughed at him पर जदो मोरां दे चुंड कुल गया उपर में picture भी लगाई है ना मोरां दे चुंड दी तो तो सारे उते हसन लगे They did not accept him उना ने ता accept ही नहीं किता हुन या सी नहीं तो अनू से इविकार किता The peacock knew that he was not one among them क्योंके मोर ता जान दे सीगे कि वो साड़े बिच्चो एक नी हैगा He was a crow वो ता एक कांगा Okay, peacock Feathers will not make you peacock they said to him उनना ने मोरां ने उनू की किया वी मोर दे खंब Means तु मोर दे खंब लगा ले ने मोर दे खंबा नाड़ तु मोर नी बाणना लग गया Okay, चलो जी अगए Sad and feeling insulted He thought that his crow friends would be happy to see his new feathers He returned to his fellow crows वो अपने साथी कामा दे कोल आगया Noun of his fellow crows accepted him वो दे जड़े fellow crows दे जाणनाल दे कां सी उनना ने भी उनू सिविकार नी किता They did not want him back because he had insulted them earlier क्यों नी उनने सिविकार किता क्योंकि उनना ने बेस्ती करके क्योंकि में तो परे रहो है न They also knew that he had been insulted by the peacocks उनना नो एक अल भी पता सीगी किनू कामा नो दे आड़िया नो भी एक मोरा तो भी बेस्ती करवा किया They also started laughing at him वो भी वो दे ते की लागे? हसन लागे They looked at his feathers and laughed at his face वो दे खंबा नो देखदी हुए वो दे हस रहे सी फिर दे खोन अगे की हुए Then the old wise crow came and told him फिर एक बुद्दा जापत देना ताद कैसा देना ताद एक बुद्दा ते स्याणा काँ आया? ते उने उनुँ दसेया जक्के हा We should accept ourself the way we are ये में लाइना अस दी वी असी जिद्दादे हैगे या सानू आपने आपनू ओद्दादे सिविकार करना चाईदा Do not try to copy others सानू दूजयानी नकल करन दी जरूरत नी कादले blindly बिना सोचे समझे दूजयानी नकल नहीं करने चाहिएदी Peacock feathers are good for peacocks only जिदे मूर्दे खंपने हूं मूरां ले ही वदियाने For crows the peacock feathers are heavy जादके कामा ले ये बहुत पारे ने You will not be able to fly properly with the stuck on your body जिदे तेरी body दे तेस्टाक कीपते हुए ने आई हुए ने, बनने हुए ने ता फिर तू उड़ ने सकदा सही तरीके ना, properly ने उड़ सकदा I hope you have learnt your lesson मेन उमीदा के तू अब दज़ड़ सबकाए तो सिख लिया हुए ना The crow realized his mistake फिर उने क्रो नो अपनी गल्ती दा की हो गया एहसास हो या जो उने अपनी गल्तीनू में हसूस कीता Though he thought that he was looking handsome He found it difficult to play properly केन अचाहियो बेशक के गड़ी खंबसी लिगा के बहुँ सूना लग रहा सी पर उनुँ सही तरीके ना, उड़ण देवेचे दिक्कता रही सी He thought of all the entire peacock feathers that was stuck to his feathers Thore of उन्दा जल्दी जल्दी किसे चीजनू अपने तो लग करना हना पट के सट देना, मूब करना, फार देना उने जल्दी जल्दी नाल जने उने खंब चिपकाई होई सी अब दी बाड़ी थे अब दे खंबाते हो सारे मोरले उन्दा के सोटते He accepted his plain self उन्ने अपने आपनू जल्दा साद्दा जैसी जी में उमें सविकार किता Then he went to his friend and apologized for insulting them फिर हो अपने दोस्तां कोल गया उन्ना तो माफी मंगी उन्नांदी बेस्ती करके आयसी ना हो अपने जल्दी उन्ने बेस्ती किती हो जल्दी उन्ने माफी मंगी They accepted him and become friend again उन्ने उन्नों क्रोनों सिविकार कर ले ते दोड़ा दोस्त बन गया The crow was finally happy आखर कार जड़ा कां सी वो खोश हो गया So, ये साड़ी स्टोरी सी बड़ी ही meaningful स्टोरी है वेटा सानू एक दुझे ना comparison नहीं करना चाहिदा आसी जिद्धान दे है गे प्रमात्मानी बनाया कोई सो समझ के बनाया सानू अपने आपते मान करना चाहिदा So, स्टोरी सानू की दस दिया We should accept ourselves the way we are जिद्धान देसी है गे सानू ओद्धान दे अपने आपने आपनू सिविकार करना चाहिदा ए कहाणी सानू दस दिया So, बहुत ही खुबसूर्त कहाणी सी बहुत ही खुबसूर्त मैसेज देना I hope ते तुसी स्टोरी नू उन्ज्वाए किता हूँ So, बहुत ही खुबसूर्त मैसेज दे भी तो आडे तक पहुंचिया हूँगा Not only sound through, meaning through Means कैन दापा मेर यवाज ही नी पहुंची मैं जो कहना चाहिया जाए स्टोरी दे विच जो कहना चाहिया गया वो तो आडे तक पहुंचिया हूँगा So, बहुत हूँगा, बहुत है, जो कि आडे तक पहुंचिया चाहिया